हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि छोटे बच्चों में डेंगू के बुखार के क्या लक्षण दिखाई देते हैं। आज एक कमेंट्स आया मेरे पास कि मैम आप प्लीज़ एक वीडियो बनाइए जिसमें छोटे बच्चों को अगर डेंगू होता है तो उसके क्या लक्षण होते हैं, क्योंकि छोटे बच्चे हमें कुछ बता नहीं पाते, समझा नहीं पाते कि उनको क्या दिक्कतें हो रही हैं। तो ये बात बिल्कुल सही है और आपको जानना भी ज़रूरी है। अगर आपके पास छोटा बेबी है तो आपको ये चीज़ें ज़रूर जानना चाहिए। अब जो डेंगू का नॉर्मल लक्षण होता है वो यही है कि लगातार अगर फीवर आ रहा है और बहुत तेज़ फीवर आ रहा है तो ये डेंगू का लक्षण होता है। लेकिन उसके साथ साथ और भी कई सारे लक्षण होते हैं। बच्चा अगर छोटा है तो आप ये ध्यान दीजिए कि बच्चा लगातार रो तो नहीं रहा है। अगर उसको फीवर है डेंगू वाला तो उसको बहुत ज़्यादा पेन होगा, ख़ास करके जोड़ों में बहुत पेन होगा, पूरी बॉडी में बहुत पेन होगा। आपका बच्चा बता नहीं पाएगा, इस वजह से बच्चा सिर्फ रोएगा दर्द के कारण। और उसके साथ ही साथ अगर बच्चे की भूख पहले से कम हो गई है, बच्चा दूध नहीं पी रहा है, या अगर सॉलिड फूड लेने लगा है, वो कुछ खा नहीं रहा है, तो ये भी एक सिम्टम्स हो सकता है। इसके अलावा एक बहुत ही अहम लक्षण होता है कि अगर बच्चे ने यूरिन पास करना कम कर दिया है, बच्चा बहुत देर देर हो जा रही है, पेशाब नहीं कर रहा है, तो ये भी एक बहुत बड़ा लक्षण होता है। क्योंकि डेंगू में सबसे ज़्यादा जो दिक्कत आती है वो डिहाइड्रेशन की आती है। डेंगू अगर होता है तो उसमें पानी की कमी बहुत ज़्यादा हो जाती है शरीर में, इसलिए उसमें आ, बच्चा यूरिन पास करना बहुत कम कर देगा। उसके अलावा बच्चे की जो पॉटी है उसका कलर ब्लैक हो सकता है। उसके साथ ही साथ अगर बच्चे को बार-बार उल्टी हो रही है और या कफ बहुत निकल रहा है तो उसमें हल्की सी ब्लीडिंग भी आपको दिख सकती है। और उल्टी और दस्त इतना बढ़ सकता है कि वो एकदम डायरिया का रूप ले ले। इस तरह के जो भी लक्षण होते हैं वो डेंगू बुखार के हो सकते हैं। और थोड़ा बड़ा बच्चा है, अगर आपको वो आ, बता पाता है तो उसमें आप देखेंगे कि बच्चे को सिर में दर्द की शिकायत होगी। बच्चा आपको बताएगा कि उसके सिर में दर्द हो रहा है, बच्चे के पेट में दर्द हो सकता है, क्योंकि इसमें बहुत सारे लोगों को लूज़ मोशन होने लगता है, बहुत सारे बच्चों को उल्टी बहुत ज़्यादा होती है, तो इससे पेट में दर्द भी बहुत ज़्यादा होने लगता है। और इस सब के साथ ही साथ बच्चों के गले में खराश है, सर्दी जकड़न खांसी है, ये समस्या भी हो जाती है। तो ये सारे लक्षण अगर आपके बच्चे में लगातार दिख रहे हैं, फीवर कम नहीं हो रहा है, कई दिन से ऐसा है, तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। डॉक्टर बच्चे का चेकअप करेंगे, ब्लड टेस्ट होगा, उस पर आपको पता चल जाएगा कि बच्चे को डेंगू है या नहीं है। नहीं है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर डेंगू निकल आता है कि बच्चे को डेंगू है तो उसके बाद आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि आप बच्चे को प्रॉपर दवाइयाँ देती रहें जो डॉक्टर ने लिखा है। उसके साथ ही साथ अगर बच्चे को फीवर तेज़ है तो आप बच्चे की पूरे शरीर की स्पॉन्जिंग करती रहें। इस आप बच्चे के सिर पे पट्टियाँ रखती रहें जिससे बच्चे का बुखार बहुत तेज़ ना होने पाए। और उसके अलावा आप बच्चे को पानी खूब पिलाएँ। समय समय पर आप पानी बच्चे को ज़रूर दें जिससे बच्चे के शरीर में पानी की कमी ना होने पाए, क्योंकि डेंगू में सबसे ज़्यादा परेशानी डिहाइड्रेशन की ही होती है फीवर के बाद। क्योंकि जब फीवर आएगा, अगर आप तुरंत चेकअप कराएंगे तो उस टाइम में अगर डेंगू पॉजिटिव आता है तो उस टाइम में प्लेटलेट्स तुरंत नहीं घटती है। फीवर जैसे जैसे तीन चार दिन हो जाता है उसके बाद से प्लेटलेट्स घटना स्टार्ट हो जाती है। तो ऐसे में आपको ध्यान रखना है कि आप बच्चे को लिक्विड वाली चीज़ें खूब खिलाती पिलाती रहें और समय समय पर बच्चे को दूध भी पिलाती रहें। और इसमें कुछ लोग घरेलू उपाय बताते हैं कि बकरी का दूध फ़ायदा करता है, तो अगर बच्चा एक साल से ऊपर का है तो बच्चे को बकरी का दूध भी दे सकती हैं। और आयुर्वेद में पपीते की पत्तियों का काढ़ा बना कर दिया जाता है, उससे भी बताया जाता है कि प्लेटलेट्स काफ़ी बढ़ जाती है। कीवी का सेवन बच्चों को करा सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें ऐसी हैं जिससे हम प्लेटलेट्स को बढ़ा सकते हैं। और इस सभी के अलावा डॉक्टर की दवाइयों में आपको बिल्कुल कोताही नहीं करनी है, क्योंकि जब डेंगू का फीवर उतरने लगता है उसके बाद वाला जो एक हफ़्ता होता है वो और भी रिस्की हो सकता है, क्योंकि डेंगू के फीवर के टाइम में अंदर जो इंटरनल जो बॉडी पार्ट्स हैं उसमें कई सारी दिक्कतें आ जाती हैं, लीवर में या लंग्स में, बहुत सारे लोगों के किडनी में भी दिक्कत आ जाती है। तो ये जो भी दिक्कतें हैं, फीवर जब आप बच्चे का उतर जाएगा उसके एक हफ़्ते बाद तक ये चीज़ें रिकवर होती हैं। तो इसलिए उस जो एक हफ़्ते बाद का टाइम है उसके टाइम में आप बच्चे को ओ आर एस का घोल है, नारियल पानी है, पपीते का जो पत्तियों का काढ़ा है वो है, ये सभी चीज़ें आप देती रहिए, जिससे जो बच्चे के शरीर के अंदर जो भी चीज़ें नुकसान जो हुआ है वो एक हफ़्ते के अंदर धीरे-धीरे इम्प्रूव होने लगे। क्योंकि बहुत सारे लोग फ़ीवर जब तक रहता है तब तक बहुत ध्यान देते हैं और जब फ़ीवर उतर जाता है तो उनको इत्मीनान हो जाता है कि फ़ीवर बच्चे का उतर गया, या बड़ों को भी है तो फ़ीवर उतर गया। लेकिन जो उसके बाद का एक हफ़्ता होता है वो बहुत ही ज़्यादा केयर करने वाला होता है, क्योंकि उसमें जो भी इंटरनल पार्ट की जो भी नुकसान हुआ है वो उस एक हफ़्ते में रिकवर करेगा। तो अगर उस टाइम में आप नहीं ध्यान देती हैं तो कंडीशन जो है और ज़्यादा क्रिटिकल हो सकती है। इसलिए उस एक हफ़्ते में आप बराबर डॉक्टर के कंसल्ट में रहें और आप बच्चे को लिक्विड वाली चीज़ें खूब ज़्यादा से ज़्यादा देती रहें। तो उम्मीद करती हूँ कि अब आपको पता चल गया होगा कि छोटे बच्चों में डेंगू के क्या लक्षण हो सकते हैं और अगर डेंगू निकल आए तो आपको क्या ट्रीटमेंट करना है, डॉक्टर को दिखाना है और क्या घर में आपको उपाय करना है जिससे बच्चा जल्दी से जल्दी सही हो जाए।